Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर में जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं प्रत्येक टॉपिक से TGT, PGT, KVS, NVS, LT से, उन सभी क्वेश्चंस को टॉपिक वाइज आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूँ। एंड दोस्तों, इन सभी exams TGT, PGT, KVS, NVS, LT के सिलेबस के अकॉर्डिंग सभी वीडियोज मेरे चैनल पर पड़े हुए हैं, आप उन सब वीडियोज को देखकर अपनी तैयारी बना सकते हैं। एंड दोस्तों, एमसीक्यू क्वेश्चंस डेली बेसिस पर आ रहे हैं, ये सीरीज नंबर 28 है। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन है कि डायनेमोमीटर यंत्र किसी व्यक्ति के शक्ति मापन का कार्य करता है। इस यंत्र का प्रयोग सर्वप्रथम किस देश में हुआ था? इसका सही जवाब है अमेरिका में। सर्वप्रथम डायनेमोमीटर का प्रयोग कहाँ हुआ था? अमेरिका में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस यंत्र द्वारा शक्ति का मापन किया जाता है? इसका सही जवाब है डायनेमोमीटर। डायनेमोमीटर से क्या मापा जाता है? शक्ति का मापन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि खेल कूद की सभी गतिविधियों के लिए बुनियादी घटक कौन सा है? बुनियादी यानी प्रारंभिक जो जन्मजात है वो घटक कौन सा है? मांसपेशी लोच है कि मांसपेशी फुर्ती है कि मांसपेशी क्षमता है कि मांसपेशी गति है? दोस्तों मांसपेशी गति करेक्ट आंसर है। ये खेलकूद की सभी गतिविधियों के लिए बुनियादी घटक है। तेजी से हाथ पैर की चाल, चाहे दौड़ने वाले की टांग हो या साठ पुट करने वाले की भुजा हो, या मांसपेशी की गत-, गति के उदाहरण हो, या मांसपेशी गति एथलीट की गतिशीलता हो, विशेष शक्ति खिलाड़ी की सहनशीलता तथा उसके कला कौशल को प्रभावित करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब हम हाथ और कलाई के साथ एक सर्कल बनाते हैं तो इस परिघटना को क्या कहा जाता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, सरकमडक्शन। मानव शरीर की विभिन्न संधियों से मिलकर बना होता है। मानव शरीर जो है विभिन्न संधियों से मिलकर बना है। इन संधियों में कई तरह की गतियां चलती हैं। इसी क्रम में हम जब हम हाथ और कलाई के साथ एक सर्कल बनाते हैं तो इस परिघटना को सरकमडक्शन कहा जाता है। इस क्रिया द्वारा अंग को चारों ओर घुमाया जा सकता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी खिलाड़ी के जोड़ों में या संपूर्ण शरीर में दर्द हो रहा हो तो कौन सा उपचार अच्छा है? तो इसमें सही आंसर है स्टीम बाथ। खिलाड़ी के जोड़ों में या संपूर्ण शरीर में दर्द हो रहा है तो स्टीम बाथ उपचार ज़्यादा अच्छा होता है। स्टीम बाथ उपचार को भाप उपचार के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मांसपेशियों को सुदृढ़ व सुडौल रखने के लिए सबसे महत्वपूर्ण कारक है, कौन सा कारक है? व्यायाम, भोजन, विश्राम, उपयुक्त सभी। तो इसमें सबसे महत्वपूर्ण कारक पूछा है, इसलिए इसमें व्यायाम ज़्यादा अच्छा अच्छा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि कोई खिलाड़ी चलता है तो चलते समय हाथों और पैरों में होने वाली क्रिया में कौन सी गति होती है? तो उसमें कोणीय गति होती है। कौन सी गति होती है? कोणीय गति। यदि कोई खिलाड़ी चलता है तो चलते समय हाथों एवं पैरों में होने वाली क्रिया में कोणीय गति होती है। इस प्रकार की गतिविधियां एक वृत्त अथवा वृत्त की चाप की दिशा में की जाती है तथा यह एक केंद्र के चारों ओर होती है। इस प्रकार की गति अथवा गतिविधि का एक उदाहरण है घड़ी की पेंडुलम की गति अथवा हमारी टांगों की कुल्हों के जोड़ों से संबंधित गति, जो भागते समय कुल्हों को केंद्र अथवा आधार के कारण संभव होती है। चलते समय हाथों में होने वाली क्रिया को भी यह गति होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुमेलित करना है। एक तरफ है समन्वय, शक्ति, प्रतिक्रिया, समय, गति। दूसरी तरफ है उत्प्रेरणा देने और शारीरिक प्रतिक्रिया के बीच व्यतीत होने वाला समय। दूसरा है गतिविधि को निर्बाध और प्रभावी तरीके से करने की क्षमता, शरीर को तेजी से हिलाने की क्षमता, तेज गति से बल उत्पन्न करने की क्षमता। तो इसको मिलाते हैं दोस्तों, इसमें समन्वय में कौन सा होगा? समन्वय का हो जाएगा आपका गतिविधि को निर्बाध व प्रभावी तरीके से करने की विधि, यानी ए का बी हो जाएगा, ए का बी हो जाएगा। गतिविधि को निर्बाध व प्रभावी तरीके से करने की क्षमता जो होती है वो समन्वय होती है। बी है शक्ति। शक्ति का क्या हो जाएगा दोस्तों? तेज गति से बल उत्पन्न करने की क्षमता, शक्ति में बल उत्पन्न करने की क्षमता हो जाएगा तेज गति से, तो बी का फोर हो जाएगा, ए का टू, बी का फोर।
प्रतिक्रिया समय, सी है प्रतिक्रिया समय। इसका हो जाएगा उत्प्रेरणा देने और शारीरिक प्रतिक्रिया के बीच व्यतीत होने वाला समय, सी का वन हो जाएगा। एंड डी डी का हो जाएगा थर्ड, शरीर को तेजी से हिलाने की क्षमता। तो इसमें ऑप्शन नंबर डी सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, रुधिर दाब को मापने वाले यंत्र का नाम है। रुधिर दाब को मापने वाले यंत्र का क्या नाम है? इसका सही आंसर है स्फिग्नोमैनोमीटर। स्फिग्नोमैनोमीटर से रुधिर दाब मापा जाता है। रक्तचाप वह दबाव है जो कि रक्त के द्वारा धमनियों की दीवारों पर लगता है। दबाव की मात्रा दिल के संकुचन की दर तथा उसके बल पर निर्भर करता है। एक संचार प्रणाली में रक्त के आयतन, धमनियों की लचकता पर भी यह बल निर्भर करता है। एक स्वस्थ मनुष्य का रक्तचाप 120 80 एम एच जी होता है। रक्तचाप जिस उपकरण से मापा जाता है उसे क्या कहते हैं? स्फिग्नोमैनोमीटर। यानी दोस्तों जब हृदय हमारे शरीर की तरफ रक्त पंप करता है उस समय जो दाब धमनियों पर पड़ता है उसे ही रक्तचाप रक्तचाप कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लचीलेपन को शारीरिक स्वास्थ्य के लिए क्यों महत्वपूर्ण माना गया है? ऑप्शन है, यह मांसपेशियों को खींचने से बचाता है, दूसरे पर अच्छा प्रभाव डालता है, भारी वजन उठाने में सहायता करता है, बीमारियों से लड़ने में सहायता करता है। Option number A correct answer है, यह मांसपेशियों को खींचने से बचाता है। लचीलेपन को शारीरिक स्वास्थ्य के लिए क्यों महत्वपूर्ण माना जाता है? क्योंकि यह मांसपेशियों को खींचने से बचाता है। लचीलापन मांसपेशी ऊतक की खिंचाव के बाद अपनी सामान्य आरामदायक लंबाई व आकृति में आने की योग्यता होती है। लचीलापन शारीरिक स्वास्थ्य के लिए आवश्यक माना जाता है क्योंकि इसके माध्यम से क्रियाओं या गतिविधियों को अधिक विस्तार एम्पलीट्यूड ऑफ रेंज के साथ किया जा सकता है तथा यह मांसपेशियों को खींचने से बचाता है। इसके अलावा यह चोटों से बचाव करने में, आसन को सुधारने में और पीठ के निचले भाग में दर्द को कम करने में आदि क्रियाओं में सहायक होता है लचीलापन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, लचक को क्यों पुष्ट और स्वस्थ जीवन शैली का एक घटक माना जाता है? तो क्यों माना जाता है दोस्तों? इसमें option number B correct answer है कि शारीरिक गतिविधियों के दौरान मांसपेशियों में खिंचाव से बचने के लिए, जब हम कोई कार्य शारीरिक शरीर से कोई कार्य करते हैं उस गतिविधि के दौरान हमारे में खिंचाव न हो मांसपेशियों में, इसलिए ज़्यादा लाभदायक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लचीलेपन के विकास की सर्वोत्तम पद्धति है। तो लचीलेपन के विकास की सर्वोत्तम पद्धति कौन होती है दोस्तों? Option number C slow stretching तथा होल्डिंग मेथड। मतलब धीरे धीरे आप स्ट्रेच करके फिर उसी पर आप कुछ देर तक रोके रखेंगे, होल्ड करके रखेंगे, ये लचीलापन विस्तार करने का सबसे उत्तम विधि होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लचीलेपन के प्रशिक्षण के लिए उपयोगी है। तो गतिवर्धन दौड़, पोलियो मैट्रिक्स, गति वाली दौड़, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसमें से कोई नहीं, इस ये लचीलापन के विकसित करने की कोई भी विधियां नहीं है। सीट एंड रिच टेस्ट होता है दोस्तों जो लचीलेपन को विकसित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोनियोमीटर से मापी जाती है, क्या मापा जाता है? ऑप्शन नंबर डी तन्यता यानी कि लचीलापन, फ्लेक्सिबिलिटी मापी जाती है, क्योंकि इससे मांसपेशियों में खिंचाव नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोनियोमीटर क्या मापने में प्रयुक्त होता है? तो गोनियोमीटर से क्या मापा जाता है? लचीलापन, option number A. Next question है, शारीरिक संरचना को मापने के लिए प्रयोग किया जाने वाला यंत्र है। शारीरिक संरचना यानी बॉडी, बॉडी कंपोजिशन को कौन मापता है दोस्तों? Skin fold caliper. Next question है, मोटापा जो युवा लोगों में तेजी से बढ़ रहा है वह आमंत्रित करता है विकलांगता रोग और ऑप्शन नंबर सी अकाल मृत्यु को। मोटापा जो आजकल युवा में बहुत तेजी से बढ़ रहा है वो विकलांगता को आमंत्रित करता है और अकाल मृत्यु को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर की मोटापा मापने का यंत्र है, क्या है? Skin fold caliper. Skin fold caliper. दोस्तों मानव शरीर की अलग अलग जगहों पर शरीर की वसा का मापन स्किन फोल्ड मीटर या स्किन फोल्ड कैलिपर्स की सहायता से किया जाता है।
सही जगह पर माप लेना बहुत ही महत्वपूर्ण होता है, इसलिए माप लेने से पहले माप लेने वाली जगह को सही ढंग से चिन्हित कर लेना चाहिए। फिर भी सही माप लेना इतना आसान कार्य नहीं है, क्योंकि त्वचा व एडिपोज ऊतकों की संपीड़नता या दबाव, आयु की अवस्था, जल योजन व आकार आदि के साथ अलग-अलग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर में वसा की प्रतिशतता मापने का उपकरण है। Option number C correct answer, skin fold calipers या मीटर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शरीर में वसा की मात्रा का अनुमान लगाने हेतु जिस यंत्र का उपयोग किया जाता है उसे कहते हैं स्किन फोल्ड कैलिपर्स। दो, दोस्तों चार पांच क्वेश्चन इसी से रिलेटेड हुआ है घुमा फिरा के। तो शरीर में जो भी हमारा बॉडी कंपोजिशन या शरीर में वसा की मापना का अनुमान है, वसा का मापन जो है वो स्किन फोल्ड कैलिपर्स करता है या स्किन फोल्ड मीटर कहीं भी दे देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से किस स्थान पर स्किन फोल्ड मापन नहीं लिया जाता है? किस स्थान पर नहीं लिया जाता है? बाइसेप, काफ मांसपेशी, पेट, हथेली। तो दोस्तों बाइसेप्स, काफ मांसपेशी, पेट, इन जगहों पर लिया जाता है, जबकि हथेली पर नहीं लिया जाता है,
क्योंकि यह त्वचा की पकड़ में नहीं आता है, जहां पकड़ में आता है वहीं पर लिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है।
कि अगर महिलाएं स्वस्थ वजन सीमा यानी बीएमआई 18.5 से 24.9 में है, यानी कि ये आपका एक आदर्श माना जाता है, बीएमआई इतना होना चाहिए, तो गर्भावस्था के दौरान कितना वजन बढ़ना चाहिए, उसकी सुझाई गई मात्रा क्या है? तो इसका आंसर होगा 11 से 16 किलोग्राम। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बीएमआई यानी शरीर आकार सूचकांक यानी मोटापा जानने की विधि है, बीएमआई की गणना करने का सूत्र क्या है? तो दोस्तों इसका सूत्र होता है कद यानी लंबाई गुणे जो शरीर का भार होता है वो किग्रा में होता है। तो ऑप्शन नंबर सी होगा किग्रा वजन में अपान मीटर में लंबाई square. Option number C question सही होगा, आंसर सही होगा कि किग्रा वजन में जो शरीर का भार होगा वो किग्रा में होगा, उसके अपान उसके अपान हो जाएगा मीटर में लंबाई का स्क्वायर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गर्भावस्था के दौरान कितना वजन बढ़ेगा वह पूर्ण गर्भावस्था बीएमआई पर निर्भर करता है। बीएमआई का पूर्ण रूप क्या है? इसका पूर्ण रूप होता है बॉडी मास इंडेक्स। यह व्यक्ति के मोटा और पतले होने की सूचक प्रदान करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यायाम के लिए शरीर की तत्परता को मापने का एक तरीका है बीएमआई माप का उपभोग करना, उपयोग करना। निम्न में से कौन सा बीएमआई स्कोर माप मोटापे के इंगित करता है? दोस्तों 18 से 22 या 18 से 24.9 तक एक आदर्श होता है, वो न मोटापा में आता है न तो आपके शरीर की कमजोरी में आता है, ये वो एक आदर्श होता है। जबकि 32 या इसमें सही ऑप्शन है 32 जो मोटापा इंगित करता है, 32 स्कोर जो होता है वो मोटापे को इंगित करता है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर होगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। दोस्तों वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिले, जिससे डेली बेसिस पे आपके लिए वीडियोज ला सकूं। एंड दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।